कटहल दम मसाला, जो खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। तो चलिए आज हम कटहल दम मसाला बनाते हैं। तो इसके लिए मैंने लगभग 500 ग्राम की कटहल ली हूँ और इसे मैं काट लूँगी। लेकिन इसके काटने के पहले आप अपने हाथ और चाकू में सरसों का तेल लगा लें। इससे जो कटहल से गम निकलते हैं वो आपके हाथों में कम चिपकेंगे, ना के बराबर चिपकेंगे और चाकू में भी नहीं चिप, चिपकेंगे। कटहल को काटते समय आप काफ़ी सावधानी बरतें, उसे बहुत सावधानी से काटें और इसके ऊपरी कांटेदार छिलके को आप छील कर हटा लें। यहाँ मैं दिखा रही हूँ, आप देखिए इसके ऊपरी परत को पहले हटा लें। कटहल की कटिंग करने समय बिल्कुल धीरे धीरे काटें, फटाफट ना करें, नहीं तो हाथ में लगने की डर बनी रहती है। तो यहाँ मैंने कटहल को ऊपरी भाग को छील ली हूँ और इसके बीच के अंदर के से जो बीच की भाग निकलती है, अंदर वाली भाग, उसे भी आप काट कर हटा लें। और अब इसे आप इस तरह से छोटे छोटे टुकड़ों में काट लें। इस तरह करते हुए आप सभी कटहल को छोटे छोटे टुकड़ों में काट लें। यहाँ मैंने हमारी सारी कटहल कट चुकी है। अब इसे मैं बॉयल करूँगी। तो इसके लिए मैंने प्रेशर कुकर में पानी ली हूँ और इसमें हाफ़ टी स्पून नमक डाल दें और सारे कटहल को डालकर एक प्रेशर तक उबाल लें। जब आपकी कुकर ठंडी हो जाए तो आप इसे खोलकर इसकी जांच कर लेंगी कि कटहल हमारी कितनी पकी हुई है। तो यहाँ हमारी कटहल आधी पकी हुई है और उसी अंदाज से आगे का कुकिंग करना है। तो यहाँ मैं कटहल को पानी से निकाल कर अलग कर दी और यहाँ मैं, हमारे पास तीन आलू उबले हुए हैं, मैंने तीन आलू उबले हुए ली। यहाँ मैं कटहल में डालने के लिए मसाले ली हूँ, जो दो मीडियम साइज़ का प्याज है, दो इंच अदरक है, पंद्रह से सोलह कली लहसुन की है, चार हरी मिर्च है, थोड़ी गरम मसाले हैं और आठ काली मिर्च है। इन सभी मसालों को मैं पीसूँगी। तो यहाँ मैंने फ़ोरन के लिए एक मीडियम साइज़ की प्याज ली हूँ, जीरा है, लाल मिर्ची और दो तेज़पत्ते हैं और थोड़ी कटी हुई धनिया की पत्ती गार्निश करने के लिए मैंने लिया है। यहाँ मैं हाफ़ टी स्पून सरसों का तेल लूँगी और उसमें सारे मसाले को हल्का ब्राउन भून लूँगी। यहाँ मैं बतला रही हूँ, जब तक हमारे मसाले भून रहे हैं मैंने आलू को छील लिया।
और यहाँ हमारे मसाले भी ब्राउन भून चुके हैं तो अब ये मसाले ठंडे हो, इसके लिए मैंने एक प्लेट में निकाल कर रख दिया हो, रख दी हूँ। जब ये ठंडे हो जाएँगे तो मैं इसे पीस लूँगी। अब यहाँ कढ़ाई में मैंने दो चम्मच मस्टर्ड ऑयल ली हूँ। ये गर्म हो जाने पर इसमें कटहल को आप भूनें। जब तक हमारी कटहल भून रही है, मैंने आलू को भी कटिंग कर ली है और इधर मसाले भी मैं पीस लूँगी। तो यहाँ मैंने हैंड ग्राइंडर का यूज किया, सारे मसाले को डालकर भुने हुए मसाले हमारे ठंडे हो चुके थे तो मैंने भी उसे पीस लिया। जब हमारे मसाले पीस जाएं तो आप इसमें एक चम्मच वन टीस्पून हल्दी पाउडर, वन टीस्पून लाल मिर्च लाल मिर्च की मात्रा आप बढ़ा सकती हैं, और एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर लें और हाफ टी स्पून जीरा पाउडर। और उधर हमारे कटहल भी भुन रहे हैं, इधर मैं मसाला भी रेडी कर रही हूँ। और इन मसाले को आप अच्छी तरह से मिक्स कर लें और छोड़ दें। यहाँ हमारे कटहल लगभग आधे भून चुके हैं तो मैंने इसमें हाफ टी स्पून थोड़ी नमक डाल दी हूँ ताकि ये अच्छे से इसमें मिक्स हो जाए। तो यहाँ हमारी कटहल भून चुकी है। अब इसे मैं कढ़ाई से हटा दूँगी और इसमें फिर पुनः मैं हाफ टी स्पून मस्टर्ड ऑयल लूँगी और कटे हुए आलू को भून लूँगी। इसे भी आप हल्का ब्राउन भून लें। तो यहाँ हमारी आलू भून चुकी है। ये कटहल दम मसाला खाने में बहुत ही लाजवाब लगती है। तो यहाँ मैंने फिर हमने आलू को हटा दिया, प्रेशर कुकर को रखकर दो टेबल स्पून के आसपास मैंने मस्टर्ड ऑयल डाला। जब ये गर्म हो गए तो मैंने इसमें फ़ोरन के लिए जो रखा था, सबसे पहले मैंने जीरा, लाल मिर्ची डाला। अगर हींग हो तो एक चुटकी हींग डाल दें, उससे भी अच्छा होता है। और दो तेज़पत्ते डाल दिए और मैंने कटी हुई एक मीडियम जो कटी हुई प्याज थी उसे डालकर मैं ब्राउन होने तक भूनूंगी और फ्लेम को स्लो कर दें। जब आपकी प्याज ब्राउन हो जाए, देखिए हमारी प्याज ब्राउन हो गई, तो मैंने सारे जो मसाले तैयार किए थे उसे मैं डाल दूँगी। और इसे मसाले को हमेशा आप स्लो फ्लेम पर भूनें, उससे जलने की संभावना कम हो जाती है। आप कितना ग्रेवी रखेंगी उसी अंदाज से आप इसमें नमक ऐड कर दें। और ज़रूरत पड़ने पर एक दो चम्मच जैसे मसाले सटने लगे तो आप थोड़ा एक दो चम्मच पानी भी डाल सकती हैं। यहाँ देखिए हमारे मसाले भुन चुके हैं। तो यहाँ मैं एक टेबल स्पून बटर डालूँगी और जब तक से बटर इसमें अच्छी तरह से मिक्स ना हो जाए तब तक मैं धीरे धीरे चलाते हुए इन्हें भूनते रहूँगी।
जब ये बटर उसमें मसाले में अच्छी तरह से मेल्ट होकर मिक्स हो जाए तो इसमें आप अपने ग्रेवी डाल दें आवश्यकता के अनुसार और इसे अच्छी तरह से मिला लें। जब ये ग्रेवी में हल्की उबाल आ जाए तो अब सारी भुनी हुई सब्ज़ी को आप इसमें डाल दें और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देंगी। यहाँ सब्ज़ी को मैंने डाल दिया और उसे अच्छी तरह से मिक्स करके आप एक प्रेशर तक पकाएँ, क्योंकि हमारी कटहल पक चुकी थी आधी तो इसे मैं एक ही प्रेशर तक पकाऊंगी। एक प्रेशर लगने के बाद मैंने स्टोव को ऑफ़ कर दिया और जब ये ठंडी हो गई तो मैंने प्रेशर को खोला और यहाँ हमारी सब्ज़ी बिल्कुल बनकर रेडी हो गई और एक काफ़ी टेस्टी लगती है। और जो कटी हुई धनी, धनिया की पत्ते हैं उसे आप डाल दें। मेरे बच्चे अक्सर कहते हैं, पति भी कहते हैं कि नहीं नहीं, ये katahalkisabji बनाओ, इसी स्टाइल में बनाओ, ये काफ़ी स्वादिष्ट लगती है। जब कोई हमारे घर गेस्ट भी आता है तो मैं इसी तरह से katahalkisabji बनाती हूँ। katahal dum masala आप किसी भी तरह से खाएं, कचौड़ी, रोटी, पूड़ी, किसी से के साथ, चावल, पुलाव, ये बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करेंगी और कैसा लगा हमें बताएंगी।